हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो और यूटुब चैनल घरेलू हेल्थ टिप्स फ्रेंड्स आज मैं आपको इस वीडियो में वताएंगे परवल के फाइदे के बारे में जिहां दोस्तों परवल के फाइदे दोस्तों हडी सबजियों में मसूर परवल भोजन में कई लोगों की खास पसंद होता है भई कई लोग ऐसे भी होते हैं जो इसे बिलकुल पसंद नहीं करते लेकिन स्वात के आधर पर इसे पसंद या ना पसंद करने के अलाबा कि आप इसके स्वास्त वर्धक गुनों के बारे में जानते हो यदि आप अब तक अंजान हो इसके स्वास्त वर्धक गुनों के बारे में तो आप जरुद जान लीजिए क्योंकि ये सबजी आपके सिहत के लिए कितने फाइदेमंद हो सकते है ये आप सोच भी नहीं सकते दोस्तो हम आपको बता दे कि परवल को पौश्टिक सब्जों में से एक मारना जाता है इसमें कई तरह के पोशक तत्तो पाई जाते हैं जो आपकी सिहत के लिए बेहत फाइदे मन्द होते हैं जो कैलोरी को कम करके कोलेश्टल के स्तर को नियंत्रित करता है दूसरा फाइदे सौ ग्रम परवल के छिलकों में 24 कैलोरीज होती है और इसमें मैगनेसियम, पोटेसियम, फास्परस भी भरबूर मात्रा में होता है आयुटबेत के अनुसार परवल में तौचा के रोग, बुखार और कबज की समस्याओं को खतम करने वाले औस्तोदियों गुन होते हैं तीसरा फाइदे परवल के बीजों में कबज को दूर करने के गुन होते हैं इसके अलाबा ये बीज, रक्त में सरकड़ा और फैट्स को नियंत्रित करने का कार्य भी करते हैं पेशब सम्मंदी रोगों और मदू में की समस्या के लिए भी परवल बेहद लाबदयक होता है चौथा फाइदे परवल में भड़पूर मात्रा में फाइबर्स होते है जो पाचन क्रिया को बेहतर करके पाचन तंद को मजबूत बनाता है आयरवेद की अनुसार गैस की समस्या होने पर परवल को इलाज के तोर पर अपनाया जाता है फाइदे नमबर पाँच खून साप करने के लिए परवल कापी फाइदे मंद होता है कब की समस्या होने पर भी परवल असरदर माना जाता है खून साप करके यह हमारे चेहरे को कांती मय बनाने में मदद करता है फाइदे नमबर च्छे परवल एंटी ओक्सिदेन से भी भरपूर होता है जो बड़ती उम्रों के निसानों जैसे जाईयों जोडियों और बारी क्रेखाओं को कम करके तोचा में कसब लाने में मदद करते हैं तनाप से निपड़ने में भी ये सहयक है फाइदे नमर साथ आयुर्वेत के अनुसार परवल सरीर की रोक प्रतिरधक खमता को बढ़ा कर बिमारियों से लड़ने में मदद करता है ये बुखार, खासी, सर्दी, तोचा संक्रमन और खाओ के उपचार में भी लाप्रद होता है फाइदे नमर आट, भुख ना लगने के स्थिति में परवल खाना काफी लाबदायक होता है परवल के सेवन से पेट के कीने भी मड़ जाते है और ये पीलिया के उपचार में भी सहयक है फाइदे नमर नौ, परवल के बीजो या उसका पत्यों का इस्तेमाल सिर्ड दर्द या सरी के किसी भी भाग में होने बाले दर्द के उपचार में भी किया जाता है इन्हें पीसकर दर्द बली जगा पर लेब लगाने से दर्द में आडा मिलता है फाइदे नमर दस, परवल की सबजी खाने से पेट की सूजन दूर होती है और पेट में पानी भरने की गंबिर समस्या में लाब होता है इसके पत्तों के लेब से फोड़े, फूसी और तौचा सम्मंदी अन्यरोग जल्दी समप्त हो जाते है दोस्तों आपने जाना परवल के फाइदे के बार में, परवल को अपने भोजन में जरू सामिल करे